आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज का हमारा क्वेश्चन है how does the atomic hydrogen और oxy hydrogen torch function for cutting and welding purposes explain. ठीक है, तो अगर देखें जो हमारी atomic hydrogen है ना, atomic hydrogen जो है वो हमारी इसकी प्रिपरेशन होती है, preparation from the dissociation of, from the dissociation of dihydrogen using an electric arc. ठीक है, dihydrogen using an electric arc और in the presence of electric arc. ठीक है, ठीक है, तो अगर हम देखें इसकी प्रिपरेशन की जो एक होती है, अगर हम देखें तो ये, ये हमारा कोई सरफेस हो गया। ठीक है, ये हमारे पास दो टंगस्टन वायर, टंगस्टन इलेक्ट्रोड, ये वाली भी एक टंगस्टन इलेक्ट्रोड, ठीक है, और ये हमने इससे हाई वोल्टेज वाला ये कनेक्ट कर दिया। ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास होता है डाई हाइड्रोजन। ठीक है, डाई हाइड्रोजन ये हो गया हमारे पास डाई हाइड्रोजन। ठीक है, ये, ये हमारे पास होगी टंगस्टन इलेक्ट्रोड। ठीक है, जब भी ये टंगस्टन इलेक्ट्रोड हो गई और ये हो गई हमारी एच टू गैस। ठीक है, ये हो गई एच टू गैस। ओके, जब भी अगर हम इससे हाई वोल्टेज करंट पास होता है तो यहाँ एक इलेक्ट्रिक आर्क प्रोड्यूस होती है, ये हो गई हमारी इलेक्ट्रिक आर्क। ठीक है, और इलेक्ट्रिक आर्क प्रोड्यूस होगी तो जो हमारा डाई हाइड्रोजन है वो atomic hydrogen में कन्वर्ट हो जाएगा, या कहें हम बहुत ही एक्टिव हाइड्रोजन में। जब भी जैसे अगर हम लिखें डाई हाइड्रोजन, ठीक है, ये जाता है atomic hydrogen में two H in the presence of electrode लगाते हैं और इलेक्ट्रिक आर्क। ठीक है, जो इसमें एंथैल्पी चेंज होता है, डेल्टा एच जो होता है वो होता है माइनस फोर थर्टी या four thirty six kilo joule per mole, जो कि बहुत हाई होता है, जो कि हम इससे इतना हाई होता है कि इससे हम फोर थाउजेंड के तक का टेम्परेचर जनरेट कर सकते हैं। और जो इतना टेम्परेचर जनरेट होता है जब, तो it is suitable, it is suitable for, for cutting and welding processes. ठीक है, इसीलिए हम इनको यूज़ करते हैं एटॉमिक हाइड्रोजन्स को, क्योंकि जो इतनी एनर्जी निकलती है ना, तो इतनी एनर्जी निकलती है तो फोर थाउजेंड के के बराबर टेम्परेचर जनरेट कर सकती है, जिसको हम cutting और वेल्डिंग प्रोसेसेस के लिए सूटेबल होती है और उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ड्यू टू दिस रीज़न जो इसका टेम्परेचर होता है ये cutting और वेल्डिंग पर्पस के लिए, मेटल के लिए बहुत सूटेबल होता है और ये ईजिली यूज़ किया जा सकता है, तो इसीलिए हम इनको यूज़ करते हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।